So hello everyone, welcome to Sleepy Classes. So आइए आज के हम हिस्ट्री के PREMIX को डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा, जैसे कि मैं हर बार आपके लिए एक UPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेके आता हूं, जिसके ज़रिए मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि कैसे आप बिना किसी नॉलेज के सिर्फ अपने कॉमन सेंस से 10 से 15 क्वेश्चन हर बार UPSC के पेपर में ऐसे आते हैं जो आप सिर्फ कॉमन सेंस से बेसिक COGNITIVE ABILITY से सॉल्व कर पाएंगे। तो आज का वो क्वेश्चन 2018 के जीएसटी का क्वेश्चन है। 2018 PRELIMS में ये आया था, जो जीएसटी से बनाया गया था। तो सबसे पहला पॉइंट ये कहता है कि अगर जीएसटी ले आएंगे then it will replace multiple taxes collected by multiple authorities and they will thus create a single market in India. दूसरा पॉइंट कहता है that it will drastically reduce the CAD, current account deficit of India, और इससे क्या होगा, हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में बहुत बढ़ावत होगी। थर्ड पॉइंट कहते हैं that it will enormously increase the growth and size of the economy, और आगे चल के हम चाइना को भी पीछे छोड़ देंगे। तो ये तीन ऑप्शंस आपके सामने हैं, सॉरी चार options, please mark your right option. तो अगर इसके मैं सही ऑप्शन की बात करूं वो है ए वन ओनली। तो देखिए, अगर मान लीजिए आपको फर्स्ट स्टेटमेंट के बारे में नहीं भी पता, आप जीएसटी के बारे में आपने नहीं पता, आप एक साल हाइबरनेशन पीरियड से सोकर उठे हैं और आपको जीएसटी के बारे में नहीं पता कि कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो चुकी है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, तो उसके बाद अगर आप फिर भी सेकंड एंड थर्ड स्टेटमेंट को देखेंगे कि सेकंड स्टेटमेंट ये कह रही है कि हम एक ऐसा टैक्स लेके आएंगे जिससे क्या होगा कि सी ए डी है जो हमारा वो ड्रास्टिकली रिड्यूस हो जाएगा और उससे क्या होगा कि हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ जाएगा। अगर यहां पर होता दैट इट विल ग्रेजुअली, तो एज अ कॉमन मैन हम सोच सकते थे कि हाँ कोई चीज़ आई है शायद वो अच्छी होगी, तो कुछ सालों के बाद ये ग्रेजुअली रिड्यूस होने लग जाएगा हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट। पर क्या ऐसा हो सकता है कि कोई एक सिंगल टैक्स हम लेके आए उससे एकदम से ही हमारी जो सी ए डी है वो ड्रास्टिकली रिड्यूस हो जाए? सो ये ऑब्वियसली स्टेटमेंट ये गलत है। अगर आपको कुछ भी नहीं पता, आप अगर आप आपने आज ही UPSC की तैयारी शुरू शुरू की हो, आपको किसी भी टैक्सेस के बारे में नहीं पता, फिर भी ये स्टेटमेंट हमेशा गलत रहेगी। सो इन स्टेटमेंट्स को आपने हमेशा आइडेंटिफाई करना है। तो देखिए यहाँ पर सेकंड ऑप्शन ये बी एंड डी में है, तो ये दोनों हमने कैंसिल आउट कर दिए and we are B and we are left with A and C options. उसके बाद हम सी ऑप्शन को देखते हैं। सो सी ऑप्शन से, थर्ड ऑप्शन से that it will enormously increase the growth and size of the economy. तो वही जो हमने सेकंड में जो हमने कॉमन सेंस लगाई है, तो थर्ड में भी वही लगाएंगे कि क्या एक टैक्स के आने से किसी भी देश के ग्रोथ में एनॉर्मस इंक्रीज हो सकता है, माइन्यूट चेंजेस हो सकते हैं, लिटिल इंप्रूवमेंट हो सकता है, पर एनॉर्मस इंक्रीज सिर्फ एक टैक्स की वजह से नहीं होगा किसी भी ग्रोथ, देश की ग्रोथ में।
बल्कि बहुत ही सारे मेजर्स लेने पड़ेंगे, बहुत ही ज़्यादा स्टेप्स लेने पड़ेंगे किसी देश को अपना ग्रोथ और अपने साइज को बढ़ाने के लिए। और क्या इस एक टैक्स के जरिए ही हम चाइना को पीछे छोड़ देंगे? तो ये भी ऑप्शन पक्का से ही गलत है। सो थर्ड ऑप्शन भी दोनों में से गया, बी ऑप्शन में से, and we are left with just, या बी एंड सी ऑप्शन चले गए और डी भी चले गया, सिर्फ थर्ड ऑप्शन से ही अगर हम थर्ड को एलिमिनेट करते and we are left with just A option जो कि है सही ऑप्शन। सो आप देख सकते हैं कि कैसे हम अपने कॉमन सेंस से किसी भी आंसर को सॉल्व कर सकते हैं। 50, अगर हम मैं 100 क्वेश्चंस की बात करूं तो एटलीस्ट 50 क्वेश्चंस ऐसे होंगे जहां पर कोई ना कोई एक स्टेटमेंट एक्सट्रीम होगी और उस एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट को आप रूल आउट करके एटलीस्ट 50% प्रोबेबिलिटी तक, मतलब कि दो ऑप्शंस तक पहुंच जाएंगे जिनमें से एक का आपका ऑप्शन आंसर होगा। सो आपने प्लीज अपने प्रीलिम्स के पेपरों को जब भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, जब भी आप बैठे हैं कि आप गेस पेपर्स भी सॉल्व कर रहे हैं, तो आपने इस तरीके से उनको सॉल्व करना है ताकि आपकी cognitive ability डेवलप हो, जिससे क्या होगा कि जो बच्चे पिछले कुछ सालों से एक या दो क्वेश्चंस की वजह से रह रहे हैं या उनका जो कट ऑफ है उसके आसपास ही उनकी जो मार्क्स जाते हैं, तो इससे बहुत ही उनको हेल्प होगी और वो अपनी कट ऑफ को एटलीस्ट बाय 3-4 क्वेश्चंस के मार्जिन से वो क्लियर कर पाएंगे। ये मेरा आपसे वादा है। तो आइए आज के हमारे जो हिस्ट्री के सेक्शन में चलते हैं। वहां पर जो पहला क्वेश्चन यहां पर पूछा जा रहा है वो है बुद्धा के जो नो, फोर नोबल ट्रुथ्स हैं उसमें से पूछा गया है। उसमें एक टर्म आती है समुदाय। I hope आपको ये पता होगा, काफी कॉमन कंसेप्ट है ये फोर नोबल ट्रुथ्स, उसमें ये टर्म है समुदाय। क्योंकि आजकल आपने देखा होगा कि जो प्रीवियस ईयर प्रीलिम्स के क्वेश्चंस आ रहे हैं उसमें काफी बार ऐसी टर्म्स को पूछा जाता है जो कल्चरल टर्म्स हैं। उसके लिए हम आगे जाके आपको शायद नेक्स्ट वीक में पूरी कंपाइलेशन लेके आएंगे, पूरे डिटेल वीडियो लेक्चर्स होंगे, पूरे जो आपकी कल्चर की टर्म्स हैं एंशिएंट एंड मिडेवल से भी। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें कि समुदायों का क्या मतलब है, तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। ए ऑप्शन कह रहा है that it means cause of suffering, B option कह रहा है that it means the path to cessation of suffering, C option कह रहा है सेसेशन ऑफ सफरिंग, और फोर्थ ऑप्शन कह रहा है ट्रुथ ऑफ सफरिंग। तो चारों ही ऑप्शन सफरिंग से जुड़े हुए हैं, अलग-अलग तरीके हैं कि पहला कह रहा है कॉज है सफरिंग का, दूसरा कह रहा है पाथ क्या है जिसके जरिए हम उसको दूर कर सकते हैं, तीसरा कह रहा है सफरिंग को दूर कैसे करना है, और चौथा कह रहा है कि सफरिंग का सच्चाई क्या है, उसका ट्रुथ क्या है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, please mark your right option. तो अगर इसके मैं सही आंसर की बात करूं, उसका समुदाय का मतलब होता है कॉज ऑफ सफरिंग, जैसे कि ये आपके सामने सही आंसर है। तो आइए हम सिर्फ समुदाय के बारे में नहीं बल्कि पूरे चार नोबल ट्रुथ्स को इन डिटेल पढ़ते हैं ताकि आ, ये आपका एक छोटा सा टॉपिक तैयार हो जाए। तो सबसे पहले अगर मैं इन चार नोबल ट्रुथ्स की बात करूं तो ये बुद्धा के द्वारा दिए गए थे and they are considered to be his first teaching and the most important ones. In no truths को चार को नोबल क्यों कहा गया, उसके पीछे कारण ये है कि ये माना जाता है that they are real, infallible. Infallible का मतलब होता है जिसको झुटलाया नहीं जा सकता, and that they do not change, ये कभी भी बदलते नहीं हैं। और इनकी जो करेक्टरिस्टिक है वो ये है that these are central and universal, कि यहाँ पर मार्स पर, जुपिटर पर, सब पर ये यूनिवर्सल ट्रूथ्स हैं जो लगेंगे and they are true regardless of time and space. तो आगे हम सबसे पहले, हमारा जो सबसे पहला फर्स्ट नोबल ट्रूथ है वो है दुखा। जैसे कि नाम से ही आप देख सकते हैं, इसका मतलब होता है suffering, that all beings experience pain and unhappiness during their lifetime. तो I hope अब आपको इसको याद रखेंगे। जैसे आपने बुद्धा की कोई भी जीवनी के बारे में पढ़ा हो या उनकी कोई वीडियो देखी हो उनकी जीवनी के बारे में, तो वो जब अपने महल से भाग जाते हैं तो उनको चार बॉडीज को, चार तरह के इंसान उनको मिलते हैं। एक जैसे ओल्ड एज, सिकनेस, डेथ की बॉडी मिलती है उनको। उसके बाद ही वो अपने एनलाइटनमेंट का सफर शुरू करते हैं। तो इसी से उनका फर्स्ट नोबल ट्रूथ आता है कि दुख, जिसका मतलब है कि जो भी इंसान जीवित है उसके पास पेन होगी, उसके पास अनहैप्पीनेस होगी अपने जीवन काल के दौरान। इसके वजह वो मानते हैं कि जो हमारे फाइव एग्रीगेट सेंसेस हैं, जिसकी वजह से हम लोगों से जुड़ जाते हैं, मटेरियल एंड नॉन मटेरियल चीज़ों से हमारा कनेक्शन बन जाता है, और जब वो दूर जाती है हमसे तो हमारे में एक अनप्लेजेंटनेस की फीलिंग आती है, जिससे क्या होता है, पेन आती है। तो फर्स्ट हमारा नोबल ट्रुथ है दुखा। उसके बाद अगर हम दूसरे नोबल ट्रुथ की बात करें वो है समुदाय। तो इसके में वो बताते हैं कि जो हमने फर्स्ट नोबल ट्रुथ में दुख की बात की, उसके पीछे कॉज क्या है। That the origin of pain and सिमरी, uh, misery is due to a specific cause. तो यहां पर ये कॉज क्या बताते हैं, that it is a desire that leads to rebirth accompanied by pleasure and passion. जैसे मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि इस दुख के पीछे क्या क्या कारण है, हमारी इच्छाएं, हमारे डिजायर्स कारण है, जिसकी वजह से हमारे रीबर्थ होते रहते हैं, and which are accompanied by हमारे प्लेजर्स, हमारे सुख की भावना, हमारे जो कहते हैं कि जो, हाँ, मान लीजिए आज के टाइम में हम बात कर ले कि हमारे मन में ये चलता रहता है कि वो चीज़ मिल जाए खाने को, या ये कपड़ा पहन जाए, मिल जाए पहनने को, ऐसी जो भी हमारे मन में डिजायर्स चलती रहती हैं। तो बुद्धा कहते हैं सेकंड अपने नोबल ट्रुथ में, जिसका मतलब नाम है समुदाय, कि इन दुखों के पीछे कारण क्या है, उनके कॉजेज क्या हैं। और थर्ड में वो बात करते हैं निरोध, कि इन दुखों को, इनके कॉजेज को दूर कैसे किया जा सकता है। So he says that these can be dealt with by the following the path of non-compassion or cessation by this very desire. क्या अगर हम उन डिजायर्स के लिए अपना पैशन ही छोड़ दें, उनके लिए अपने बैरियर्स क्रिएट कर लें, तो हम इस दुख से बच सकते हैं।
तो देखिए यहाँ तक सबसे पहले उन्होंने बात की कि दुख क्या है, दूसरे में उन्होंने बात की कि कॉजेज क्या है उन दुखों के, और तीसरे में बात की कि इन कॉजेज को हम दूर कैसे कर सकते हैं। फोर्थ में वो बात करेंगे कि कौन से पाथ पे चल के इन बैरियर्स को हम क्रिएट कर सकते हैं, इन दुखों से हम दूर कर सकते हैं, जिसका नाम है एट फोल्ड पाथ, जिसको हम अष्टांगिका मार्ग के नाम से भी जानते हैं। तो ये भी जो टर्म है अष्टांगिका मार्ग, ये आपको पता होनी चाहिए। ये भी आपके जो प्रीलिम्स के क्वेश्चन में as a stand alone term दी जा सकती है। तो ये है चार वो एट फोल्ड पाथ जिस पे चल के कोई भी इंसान दुख तकलीफ से अपने आप को दूर कर सकता है और एक अच्छी जिंदगी जी सकता है। तो मान लीजिए अगर आप इस UPSC की तैयारी कर रहे हैं, आपके पास इतनी प्रिविलेज है कि आप इतनी सारी चीज़ें पढ़ सकें। हिस्ट्री की मैं स्पेशली अगर बात करूं, उसमें आप इतना कुछ पढ़ते हैं, कल्चर पढ़ते हैं, बुद्धिज़्म, जैनिज़्म, इतने सारे फिलॉसफीज़ को पढ़ते हैं, स्कूल्स ऑफ फिलॉसफी की मैं अगर मैं बात करूं, द्वैता, अद्वैता, तो आप उनसे सिर्फ ये ना करें कि सिर्फ उनको पढ़ते जा रहे हैं, उनसे आप कोई सीख नहीं ले, सीख नहीं ले रहे। आपकी जो नॉलेज है वो असली, असल में तभी आपकी टीचिंग्स बनेंगी कि अगर आप उन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में अपनाएं भी। आप ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं वो अपनी ज़िंदगी में मार इसलिए खा लेते हैं क्योंकि वो जो चीज़ है उनके सामने जो नॉलेज प्रेजेंट की गई है उसको सिर्फ एक रॉ डाटा की तरह पढ़ते हैं, उनको सिर्फ एक as a source of information की तरह पढ़ते हैं। पर जब आप इस चीज़ को अपनी ज़िंदगी में ढालने लग जाएंगे, जब आप इन चीज़ों को समझने लग जाएंगे, इन चीज़ों को अपने आप में फील करेंगे, तो आप एक सच में एक बढ़िया एस्पिरेंट बनेंगे। और मान लीजिए कल को आप ऑफिसर बनते हैं या नहीं बनते, ये एक अलग कंटेक्स्ट बन गया, पर अगर आप इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में अपनाएंगे तो आप एक अच्छे इंसान ज़रूर बनेंगे, जिससे क्या होगा कि आपकी ज़िंदगी में आपको डेवलपमेंट की राह पर बहुत आगे जाने का मौका मिलेगा। सो I hope ये आइडिया आप तक पहुंच गया होगा। सो ये हो गए हमारे चार नोबल ट्रुथ्स जो कि बुद्धा के द्वारा दिए गए थे। सबसे पहला दुखा, फिर समुदाय, थर्ड में निरोध और फोर्थ में अष्टांगिका मार्ग। I hope अब आप इन चीजों को ध्यान में रखेंगे। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि who among the following personalities founded the Bharat Mahila Parishad, कि इनमें से कौन से महिला ने भारत महिला परिषद का फाउंडेशन किया था। तो जो चार पर्सनैलिटीज आपके सामने हैं वो हैं रामाबाई रानाडे, पंडिता रामाबाई सरस्वती, ताराबाई प्रेमचंद और सरला देवी चंद्रानी। सो ऑप्शंस आपके सामने हैं, please mark your right option. तो अगर मैं इसके सही आंसर की बात करूं वो है रामाबाई रानाडे। ये एमजी रानाडे की पत्नी थी, उन्हीं के चलते उनसे इंस्पायर होकर उन्होंने इतने सोशल वर्क्स किए। सो अगर हम सबसे पहले इनके पति के बारे में बात करें जो है एमजी रानाडे, सो उन्होंने 1869 में विडो रीमैरिज एसोसिएशन को फाउंड किया था अपनी पत्नी के साथ और इन्होंने पूरे अपने जीवन काल में विडो रीमैरिज, फीमेल एजुकेशन और चाइल्ड मैरिज के अपोजिशन के लिए काम किया। उसके बाद इन्होंने नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस को भी फाउंड किया था। आई होप आपको ये पता होगा that it this is a parental organisation to Indian National Congress which became a pre-eminent institution for social reform. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप साइड में नोट कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपसे एक यहाँ पर पॉइंट को डिस्कस करना चाहता हूँ कि मान लीजिए अगर आपको ऐसे कोई रैंडम फैक्ट्स आए, कोई आपको हिस्ट्री में से कोई इंस्टीट्यूशन पूछ लिया कि ये किसने फाउंड किया था, या मान लीजिए आपको कोई न्यूज़पेपर के बारे में आ जाए कि ये न्यूज़पेपर किस पर्सनैलिटी ने निकाला था, तो आप सबसे बढ़िया तरीका उन चीज़ों को कर, रिवाइज करने का या उन चीज़ों को करने का क्या है कि आप इसके लिए एक अपनी फैक्ट कॉपी लगा लें। अगर मैं अपनी तैयारी की बात करूं तो मैं भी इसी तरीके से करता था। सो आप basically I am sharing my experience with you all कि आप मान लीजिए आपने एक फैक्ट कॉपी निकाली और जब भी आप कोई भी प्रीलिम्स के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर रहे हैं या आपने एनकाउंटर किए, तो जहां पर भी आपको कोई रैंडम फैक्ट मिला तो आपने अपने जो भी फैक्ट की कॉपी है उसमें मान लीजिए आपका हिस्ट्री का सेक्शन है, आपने उसमें ये फैक्ट लिख लिया कि Bharat Mahila Parishad was founded by Ramabai Ranade. तो मान लीजिए आप अगर आज ये कॉपी लगाएं और अगले 27 जून तक, 27 जून को तो पेपर ही है, मान लीजिए आप अगले 7 जून तक इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते रहें और आपके पास 30-40 पेज बन गए ऐसे रैंडम फैक्ट्स के जो आपने अपनी कॉपी में लिखे हुए हैं। तो मान लीजिए जब आप उन फैक्ट्स को रिवाइज करेंगे और पेपर में जाएंगे तो आपके पास बहुत ज़्यादा एडवांटेज रहेगी उन बच्चों के मुकाबले जिन्होंने इन फैक्ट्स को, रैंडम फैक्ट्स को रिवाइज नहीं किया। और हो सकता है कि उन 40 पेजों में से एक या दो क्वेश्चन आपको सीधे उन फैक्ट्स में से आ जाएं, और मान लीजिए अगर नहीं भी आए तो आपके पास एक एडिड रेलेवेंट इंफॉर्मेशन रहेगी जो आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी क्वेश्चन में किसी पॉइंट को लेकर कोई एज ए एडिशनल इंफॉर्मेशन दे देगी और आपको एक या दो क्वेश्चंस एक्स्ट्रा सही करने में मदद करेगी। ये मेरा खुद का आजमाया हुआ तरीका है ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने का और आपको आगे चल के बहुत हेल्प मिलेगी। आप मेरे कहने पे एक बार इस चीज़ को करके देखिए, अपने एक फैक्ट कॉपी को साथ में लगाइए जहां पर आप एक रैंडम फैक्ट्स को लिख रहे हैं, आपको आगे चल के बहुत सहायता मिलेगी। सो ये आइडिया आप तक पहुंच गया होगा। सो अगर उसके बाद अगर मैं पंडिता रमाबाई की बात करूं तो यहाँ तो अगर हम इनकी बात करें so she was a pioneer in women education and a rebel champion of women rights. उन्होंने अपनी सारी जिंदगी वुमेन एजुकेशन और वुमेन राइट्स के लिए लड़ते रही वो। और उन्होंने एक जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन फाउंड किया था उसका नाम था Sharda Sadan, which was a school for widows in Bombay and Mukti.
उनका जो ग्रेटेस्ट लेगेसी रही है वो है that she was the first in India to educate widows. और साथ में जो अगर हम आज जो क्वेश्चन है आपके पास कि भारत महिला परिषद की बात करें तो इसकी भी फाउंडेशन इन्होंने रखी थी रखी थी and it was a subsidiary of National Social Conference, जहां पर ये वुमेन के जो मुद्दे होते थे, सोशल इश्यूज होते थे, उसके डिस्कशन के लिए एज अ प्लेटफॉर्म यूज करती थी। तो ये थे पूरी बात रमाबाई रानडे जी की। सो ये अगर आपको कल को मेंस में भी कोई पर्सनैलिटी वाइज क्वेश्चन आ जाए कि elucidate the contribution of women in the Indian struggle history, Indian modern struggle history, तो उसमें भी आप इनका रेफरेंस दे सकते हैं। तो आइए अगर हम आज के फोर्थ क्वेश्चन की बात करें तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है कि स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट की बात करें तो इन चार विषयों में से वो किसके साथ रिलेट करता है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं ए 1857 सेपोय रिवोल्ट, उसके बाद प्रिंसली स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन, फिर स्वदेशी मूवमेंट और लास्ट में McDonald's communal award. So options आपके सामने हैं, please mark your right option. So अगर मैं इसमें सही आंसर की बात करूं वो है प्रिंसली स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन। तो देखिए ये एग्रीमेंट कब हुआ था, जब हमारी आज़ादी के बाद, जब partition of India and Pakistan होने जा रही थी, तब ये एक एग्रीमेंट लेके आए थे कि जो भी नए डोमिनियंस बनने जा रहे हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच, और उसमें जो उस टाइम पे जैसे प्रिंसली स्टेट्स होती थी of the British Indian Empire, उसमें जो भी एग्रीमेंट की वजह से जो कि कौन सा कैसे रहेगा कि जो भी जो प्रिंसली स्टेट्स हैं उनके जो भी सेट अरेंजमेंट्स हो चुके थे उस टाइम तक ब्रिटिश क्राउन के साथ, तो इस एग्रीमेंट में था कि वो वैसे ही चलते रहेंगे and the state would continue unaltered. और जो भी जब तक ये न्यू न्यू एग्रीमेंट्स नहीं बनते कि जो भी डोमिनियन स्टेट के साथ जो भी प्रिंसली स्टेट जा रहे हैं जब तक वो न्यू एग्रीमेंट्स को सेट नहीं कर लेते तब तक जो पुराने एग्रीमेंट्स थे क्राउन के साथ उसी हिसाब से जो एडमिनिस्ट्रेशन का कामकाज है वो चलता रहेगा। तो इसको कहा गया था स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट। तो I hope अब आप इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे, क्योंकि पिछले कुछ टाइम में दो क्वेश्चन ऐसे आए हैं जो सीधा किसी भी पॉलिसी या किसी भी पैक्ट के बारे में पूछा गया है कि ये पॉलिसी या ये पैक्ट किस चीज़ के रेलेवेंस में था। तो आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो पर्सनैलिटी बेस्ड क्वेश्चन है। जैसे आज अभी तक हमने चार पर्सनैलिटीज को कवर कर लिया हमारे टू मिनट टू मिनट में। सबसे पहले शहीद भगत सिंह, उसके बाद लाला लाजपत राय, फिर अंबेडकर जी एंड लास्ट में हमने कवर किया था रविंद्रनाथ टैगोर को। तो आज का हमारा जो लास्ट क्वेश्चन है वो भी पर्सनैलिटी बेस्ड है। तो सबसे पहला पॉइंट ये कहता है कि जो हम पर्सनैलिटी की बात कर रहे हैं, he was an Indian political leader, planner of the municipal charter of the Bombay, now Mumbai. उसके बाद ये कहते हैं कि ये जो पर्सनैलिटी है, he was the founder of English language newspaper जिसका नाम था बॉम्बे क्रॉनिकल। आई होप आपने ये पॉइंट पढ़ा होगा और इससे आप अंदाजा लगा लेंगे कि हम किस पर्सनैलिटी की बात कर रहे हैं।
थर्ड पॉइंट ये कहता है कि इन्होंने जो सिक्स्थ सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1819 में, उसको प्रिजाइड किया था, उसके चेयरमैन थे। और फोर्थ पॉइंट ये कहता है कि 1911 में इन्होंने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, जो आज भी इंडिया का बहुत बड़ा बैंक है, उसकी फाउंडेशन रखी थी, financed and controlled by Indian interest. तो चार पर्सनैलिटीज आपके सामने हैं, फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नारोजी, डब्ल्यू सी बैनर्जी और गोपाल कृष्ण गोखले। तो इनमें से कौन सी ये पर्सनैलिटी इन चार पॉइंट्स के साथ रिलेट करती है? So please mark your right option. तो अगर मैं सही आंसर की बात करूं वो है फिरोज शाह मेहता। आई होप आपको ये बॉम्बे क्रॉनिकल से ये पता लग गया होगा। पर देखिए, आपको मान लीजिए ये नहीं भी पता, आपको ये चार स्टेटमेंट्स को पढ़ के फिर भी नहीं पता लगा कि आप कौन से आंसर के साथ जाएंगे। तो देखिए, जो डब्ल्यू सी बैनर्जी हैं ये एक बंगाली होंगे, जैसे कि बैनर्जी नाम से पता लग रहा है तो बंगाली होंगे। तो अब क्योंकि यहाँ पर दिया गया है that planner of the municipal charter for Bombay, तो अगर मान लीजिए कोई इंसान म्युनिसिपल चार्टर ऑफ बॉम्बे बना रहा है तो उसका बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बनती है कि वो बॉम्बे का ही इंसान होगा, या फिर वो जो सेंट्रल इंडिया को इंसान होगा उसकी पर्सनैलिटी होगी जो वहाँ का म्युनिसिपल चार्टर बनाएगा। तो कोई बंगाल का इंसान यहाँ पर आके बॉम्बे का म्युनिसिपल चार्टर बनाए, उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। आपने कॉमन सेंस के साथ जाना है। I know there are exception जहाँ पर लोगों ने दूसरे देशों के भी चार्टर बनाए हैं, पर यहाँ पर हम सिर्फ कॉमन सेंस की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्योंकि ऊपर बॉम्बे है और नीचे बंगाली नाम है, तो यहाँ पर हम इसको कैंसल आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमको सिर्फ A, B and D options बच गए, जिसकी वजह से हम ये बता सकते हैं कि इनमें से शायद कोई हो सकता है। और उसके बाद ये दिया गया है that he presided over the six session of the Indian National Congress in 1890। तो आपने अगर दादा भाई नारोजी के बारे में पढ़ा हो तो आपको ये आइडिया हो गया होगा यहाँ पे कि दादा भाई नारोजी ने तो सिक्स सेशन नहीं उसको प्रिसाइड किया था, तो यहाँ पर आप बी ऑप्शन को भी कट आउट कर सकते हैं, तो आपके पास बच जाएंगे ए एंड डी। तो देखिए, आपको अगर कुछ भी नहीं पता तो आप सिर्फ ऑप्शन से अंदाज़ा लगाकर कॉमन सेंस को यूज करके 50% प्रोबेबिलिटी तक पहुंच जाते कि इनमें से कौन सा आंसर होगा, जिसका सही आंसर है ए। तो क्योंकि आपको प्रीलिम्स क्लियर करने के लिए कई बार अपने प्रीलिम्स के बाद जब आप उन क्वेश्चंस को कर लेते हैं जो आपको पक्का से आते हैं, उसके बाद आपको कैलकुलेटेड गैसेस लगाने पड़ते हैं। तो ये कुछ तरीके हैं जिसकी वजह से आप उन कैलकुलेटेड गैसेस को लगा सकते हैं, जिसके बाद आपकी सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। सो आपको इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। तो ये है जो हमारे फिरोज शाह मेहता जी की उनकी तस्वीर। तो अगर हम इनकी पर्सनैलिटी की बात करें, so he was born on fourth of August 1845 और डाइड ऑन फिफ्थ ऑफ नवंबर 1915। उनका जन्म भी बॉम्बे में हुआ और मृत्यु भी बॉम्बे में हुई। जैसे मैंने आपको बताया कि कोई बंदा बॉम्बे का म्युनिसिपल चार्टर बना रहा है तो बहुत प्रोबेबिलिटी है कि या तो वो सेंट्रल इंडिया का होगा, मुंबई का होगा, महाराष्ट्र का होगा, या फिर उसके आसपास के रीजन का होगा, जैसे कि बंगाल तो बहुत दूर है मुंबई से, तो बहुत कम प्रोबेबिलिटी थी कि डब्ल्यू सी बैनर्जी होंगे उसका। तो ये उसके पीछे कॉमन सेंस का रीजन था, लॉजिक था। So he was a Indian political leader, planner of municipal charter for Bombay and the founder of English language जिसका नाम था बॉम्बे क्रॉनिकल। तो ये अब आपने पॉइंट साइड में लिख लेना है, जहाँ जिस मैंने आपकी फैक्ट कॉपी की बात की थी कि Bombay Chronicle was founded by Pherozeshah Mehta. अगर हम इनकी स्टडीज की बात करें सो इनको छोटे होते ही इंग्लैंड भेज दिया गया था। वहां इन्होंने अपनी लॉ की स्टडी की चार सालों में। 1868 में ये बार में एडमिशन ले लिया इन्होंने और उसके बाद ये अपने देश आ गए, इंडिया में आ गए। यहाँ पर आके जब वो एक लीगल केस लड़ रहे थे in the defence of Bombay के कमिश्नर थे जो उस टाइम के आर्थर क्रॉफोर्ड, उनके लिए जब लड़ रहे थे तब इन्होंने महसूस किया कि जो बॉम्बे में म्युनिसिपल चार्टर है वहां पर बहुत रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। तो इसी के चलते इन्होंने म्युनिसिपल एक्ट ऑफ 1878 को लिखा था और ये माना जाता है that he was the founder father of municipal government in Bombay. काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर पर्सनैलिटी आई फिरोज शाह मेहता की तो ये पॉइंट आपको पक्का आएगा। So please note it down. So Pherozeshah Mehta was the father of municipal government in Bombay. उसके बाद ये कमिश्नर बने बॉम्बे के 1873 में और चेयरमैन भी रहे इन द ईयर 1884 टू 1885 और उसके बाद 1905 में। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये 1886 में बॉम्बे लेजिस्लेटिव काउंसिल के भी मेंबर बने और 1893 में जो गवर्नर जनरल की लेजिस्लेटिव काउंसिल बनी थी उसमें भी इलेक्शन में इन्होंने जीत प्राप्त की फिरोज शाह मेहता ने। उसके बाद जैसे ये क्वेश्चन में भी पॉइंट था that in 1890 he was selected to be presiding over the six session of the INC. फिर 1904 में उनको नाइटहुड से निवाजा गया और 1910 में जब ये इंग्लैंड के बाद अपने दौरे से वापस आए, इनको जो बॉम्बे यूनिवर्सिटी है उसका वाइस चांसलर से उसको उनको पोस्ट दी गई। और लास्ट में 1911 में इनको सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया इन्होंने फाउंड किया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनकी जीवनी से जुड़े हुए जो आपको पता होने चाहिए। सो आई होप आप अब इन चीज़ों के बारे में ध्यान रखेंगे। और लास्ट का ये जो कोट है कि when you feel like stopping think about when you started, sorry why you started. तो मान लीजिए जैसे आज के टाइम में बहुत मुश्किल टाइम चल रहा है, कोविड का टाइम है, अगर आप न्यूज़ खोल के देखेंगे देखेंगे तो बहुत ही सैडनिंग काम है, बहुत ही बहुत ही डिप्रेसिंग काम है। आपको लगेगा कि आप अगर मान लीजिए ऑफिसर बन भी जाएं तो भी क्या ही कर लेंगे। पर मान लीजिए there is always a silver lining to every dark cloud. आपने कभी भी अपनी मोटिवेशन को गिरने नहीं देना। आज के टाइम में भी बहुत ऐसे इंसान हैं जो लोगों की मदद कर रहे हैं और आपने ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि अगर आप कल को किसी बड़े ओहदे पर होंगे, किसी स्टेचर पे होंगे बहुत बड़े, तो आप कितने लोगों की मदद कर सकेंगे। आप बहुत लोगों की नहीं तो कुछ लोगों की तो मदद कर ही सकेंगे। और मान लीजिए अगर किसी स्टूडेंट को, जैसे बहुत सारे कॉल्स और मैसेजेस आ रहे हैं स्टूडेंट्स के that they are suffering from Covid और पिछला एक या डेढ़ महीना उनका वेस्ट हो चुका है कि वो पढ़ नहीं पाए और वो काफ़ी डीमोटिवेटेड एंड डिप्रेस फील कर रहे हैं कि अब वो प्रीलिम्स के लिए कैसे तैयार करें। सो इन केस आपका टाइम चला भी गया है तो मान लीजिए ये UPSC है, ये आपकी जीवन से बड़ी चीज़ नहीं है। बहुत चीज़ें हैं कि मान लीजिए कि आप नहीं भी UPSC आपसे क्लियर हुआ तो, पर क्योंकि आपने अपनी तैयारी इतने अच्छे से की है तो ज़िंदगी में आप कुछ ना कुछ बन ही जाएंगे। तो इस चीज़ के ज़रिए, इस कोट के ज़रिए मैं आपको ये याद करवाना चाहता हूँ कि मान लीजिए अगर आपकी राह बहुत मुश्किल है पर आपने अपनी जो मेहनत है, अपनी तैयारी के साथ पूरी ट्रुथफुल रहे हैं आप, उसके साथ पूरी हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन दिखाई है, तो अगर आप अपने मन से कह सकते हैं कि मैंने हंड्रेड परसेंट अपना दिया है तो उसकी कोई बात नहीं, आप कल को कुछ ना कुछ तो बन ही जाएंगे। और अगर आप आज के टाइम में डीमोटिवेटेड हैं तो डीमोटिवेशन का से आपका जो नुकसान ही होगा, बल्कि आपको याद करना है कि आप आगे चल के अगर आप बन जाएं तो कितने ज़्यादा लोगों की हेल्प कर सकेंगे और कैसे आप समाज के लिए कंट्रीब्यूट कर सकेंगे। तो मैं कोशिश करूंगा कि हर बार जब भी हम प्रीमिक्स लेके आए, टू मिनट लेके आए, तो कुछ बातें मैं मोटिवेशन की करूं ताकि मैं अपने आइडियाज़ को आप तक लेके आ सकूं। सो ये था आज का हमारा प्रीमिक्स। थोड़ा लंबा प्रीमिक्स हो गया, कुछ बातें थी कि कैसे आप अपनी तैयारी को स्ट्रीमलाइन कर सकते हैं, कैसे आप नए जैसे कि फैक्ट कॉपी लगा लें, या फिर कैसे प्रीवियस UPSC क्वेश्चंस में हमने सीखा कि कैसे कुछ क्वेश्चंस को बिना किसी नॉलेज के से हम सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगी हो तो आगे से मैं कोशिश करूंगा कि इसी डिटेल के ज़रिए मैं आप तक ये चीज़ें लेके आऊं। अभी तो जैसे रिस्ट्रेन में चौदह या पंद्रह मिनटों में हम पूरा कोशिश करते हैं कि प्रीलिम्स को ख़त्म कर दें, पर जैसे ये आज सताईस अट्ठाईस मिनटों का हो चुका है, पर अगर in case you like it please like and comment. This is the only way we get motivated and I will try कि मैं और भी ज़्यादा हार्ड वर्क करूं आप सब लोगों के लिए। So thank you so much.